जब लाजर मर चुका था और प्रभु यीशु मसीह लाजर के कब्र के पास आया तो प्रभु यीशु मसीह ने कहा, पत्थर को हटाओ। तो मार्था कहने लगी कि प्रभु, लाजर को तो मरे हुए चार दिन हो चुके हैं, अब उसमें से दुर्गंध आती है। तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा बात हम, हमें सीखने को मिलता है। मार्था कहती है कि लाजर को मरे हुए चार दिन हो चुके हैं, अब उसके बॉडी से दुर्गंध आती है। तो सोचिए, एक मनुष्य जिसे मरे हुए चार दिन हो चुका है और उसके बॉडी से, उसके लाश से दुर्गंध, जिसे हम बदबू भी कहते हैं, वो आ रहा है। तो जो दस साल से हैं इस संसार में जी रहे हैं, जो पाँच साल से हैं, जो चार साल से हैं, जीवित हैं, लेकिन यीशु मसीह में नहीं है, परमेश्वर में नहीं है, मुर्दे के समान जीवन बिता रहे हैं, तो उसके जीवन से कितना बदबू आ रहा होगा, कितना दुर्गंध आ रहा होगा। हालांकि प्रभु यीशु मसीह ने लाजर से प्रेम किया, लाजर के बॉडी से दुर्गंध आ रहा था, लाजर के बॉडी से बहुत बदबू आ रहा था, फिर भी प्रभु यीशु मसीह ने लाजर को जीवित किया। ठीक उसी प्रकार से आज बहुत सारे लोग जो बदबूदार जीवन मुर्दे के समान बिता रहे हैं, उन्हें भी प्रभु यीशु मसीह प्रेम करता है, उन्हें भी जीवित करना चाहता है। तो अब कई लोग ये प्रश्न करेंगे, जो जिंदे हैं वो मुर्दे कैसे हुए? तो जो परमेश्वर की महिमा नहीं करते, सच्चे परमेश्वर के पीछे नहीं चलते, जो स्वर्ग में परमेश्वर है उसकी इबादत नहीं करते, दरअसल वो मुर्दे के समान है। एक आयत है परमेश्वर के वचन में हम पढ़ते हैं, <clears throat> लूका रचित सुसमाचार नौ अध्याय और उसका उनसठ और साठ पद में, <clears throat> तो यहाँ पर लिखा है, उसने दूसरे से कहा, अर्थात यीशु मसीह एक व्यक्ति से कहता है, मेरे पीछे हो ले। तो व्यक्ति प्रभु यीशु मसीह से कहता है, हे प्रभु, मुझे पहले जाने दे कि अपने पिता को गाड़ दूं। <clears throat> जब प्रभु यीशु मसीह एक व्यक्ति से कहता है कि मेरे पीछे हो ले, तो व्यक्ति कहने लगा कि प्रभु, मेरा पिता, मेरे पिता का अभी अभी मृत्यु हुआ है, तो मुझे पहले जाने दे कि अपने पिता को गाड़ दूं, फिर मैं तेरे पीछे चलूँगा।
यीशु मसीह ने पतरस से भी कहा था, अंद्रियास से भी कहा था, याकूब से कहा था, यूहन्ना से कहा था, मेरे पीछे हो ले। तो उसी वक्त पतरस, अंद्रियास, याकूब और यूहन्ना ने अपने पिता और नाव और जाल और मछलियों को छोड़ दिए और तुरंत यीशु मसीह के पीछे हो लिए। लेकिन यहाँ पर यह व्यक्ति कहता है कि मेरे मेरे पिता मर गया है, मुझे जाने दे और उसे गाड़ने दे, फिर मैं तेरे पीछे चलूँगा। यीशु मसीह उनसे कहता है, उस व्यक्ति से, मरे हुओं को अपने मुर्दे गाड़ने दे, पर तू जाकर परमेश्वर के राज्य की कथा सुना। तो एक मुर्दा एक मुर्दा को कैसे गाड़ सकता है? यीशु मसीह उस व्यक्ति से कहता है कि मरे हुओं को अपने मुर्दे गाड़ने दे, पर तू जाकर परमेश्वर के राज्य की कथा सुना। तो वही है जो यीशु के पीछे नहीं चलते, जो सच्चे परमेश्वर के पीछे नहीं चलते, दरअसल वो मुर्दे के समान है। इसी बात को यीशु कहता है कि मरे हुओं को अपने मुर्दे गाड़ने दे, पर तू जाकर परमेश्वर के राज्य की कथा सुना, क्योंकि मरे हुओं के जीवन से केवल बदबू हो आएगा। <clears throat> क्योंकि मरे हुओं के शरीर से, मरे हुओं के जीवन से केवल बदबू ही आएगा, दुर्गंध आएगा और कुछ नहीं आएगा। और परमेश्वर नहीं चाहता कि कोई भी मनुष्य बदबूदार जीवन जिए, दुर्गंध जीवन जिए, परंतु हर एक का जीवन यीशु मसीह में खुशबूदार बने, सुगंधित हो हर एक का जीवन, हर एक के जीवन से मसीह की सुगंध फैले। इसलिए तो बाइबल कहती है इफिसियों पाँच अध्याय चौदह पद में, हे सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ तो मसीह की ज्योति तुझ पर चमकेगी। तो जितने भी आज मुर्दे के समान हैं, अर्थात जो परमेश्वर के पीछे नहीं चलते, जो सच्चे परमेश्वर की महिमा नहीं करते, सच्चे परमेश्वर के लिए गीत नहीं गाते, सच्चे परमेश्वर के वचन को नहीं सुनते, या फिर हम कहें कि सच्चे परमेश्वर के वचन को, पवित्र शास्त्र को नहीं पढ़ते, सच्चे परमेश्वर की संगति नहीं करते, तो उनका जीवन मुर्दे के समान है। और वचन कहता है कि हे सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ तो मसीह की ज्योति तुझ पर चमकेगी। परमेश्वर को ऐसा शरीर चाहिए, ऐसा देह चाहिए जो महान परमेश्वर की इबादत करता हो, महान परमेश्वर की महिमा करता हो। अब इस आयत को हमें समझने के लिए हमें परमेश्वर के एक और वचनों को पढ़ना होगा। और रोमियो बारह अध्याय और उसका एक पद में लिखा है, इसलिए हे भाइयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरण दिलाकर विनती करता हूँ कि अपने शरीरों को जीवित, जीवित का अर्थ है कि हमारे शरीर से परमेश्वर का महिमा हो, हमारे शरीर से परमेश्वर के पवित्र नाम को आदर मिले, हमारे जीवन से परमेश्वर के नाम की बड़ाई हो। इसी को कहते हैं जीवित शरीर। और मरे हुए शरीर वो हैं जो परमेश्वर की महिमा नहीं करते, महान परमेश्वर की प्रशंसा नहीं करते, महान परमेश्वर की बड़ाई नहीं करते, परंतु अपनी ही बड़ाई मारते रहते हैं, तो वो मरे हुए शरीर हैं। अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान करके चढ़ाओ, यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है। महान परमेश्वर चाहता है कि हमारे शरीर से, हमारे जीवन से, हमारे देह से सर्वशक्तिमान पिता की महिमा हो और हम निरंतर उसके प्रिय पुत्र यीशु मसीह के पीछे ही चलें, क्योंकि हमारे, हमारा जीवन बदबूदार नहीं है, परंतु यीशु मसीह ने हमें बदबूदार से खुशबूदार बना दिया है। पहले हम बदबूदार जीवन जी रहे थे जब हम यीशु मसीह में नहीं थे या यीशु के बाहर थे, लेकिन अब जो हम यीशु मसीह में आ चुके हैं, यीशु की संगति कर चु-, कर रहे हैं, तो अब हमारा जीवन यीशु मसीह में खुशबूदार हो। प्रभु यीशु मसीह हर एक मुर्दों से प्रेम करता है जो परमेश्वर की महिमा नहीं करते। जिस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह ने <clears throat> चार दिन से मरे हुए लाजर को जिलाया, जिनके जीवन से, जिनके शरीर से केवल बदबू आ रहा था, दुर्गंध आ रहा था, तो फिर हर एक मनुष्य को क्यों न जिलाएगा जो यीशु के बगैर जीवन बिताना चाहते हैं, परमेश्वर के बगैर जीवन जीना चाहते हैं। एक आयत है <clears throat> दूसरा कुरिन्थियों और उसका <clears throat> दो अध्याय चौदह, पंद्रह और सोलह पद में यहाँ पर लिखा है, परंतु परमेश्वर का धन्यवाद हो जो मसीह में सदा हमको जय के उत्सव में लिए फिरता है और अपने ज्ञान की सुगंध हमारे द्वारा हर जगह फैलाता है। अब जो हम प्रभु यीशु मसीह में हैं, तो हम जहाँ भी जाते हैं, हमारे द्वारा, हमारे चाल चलन के द्वारा, हमारे स्वभाव के द्वारा प्रभु यीशु मसीह अपना सुगंध फैलाता है। और प्रभु यीशु मसीह का सुगंध तब फैलता है जब हम लोगों के बीच में जाते हैं, हम सांसारिक लोगों के बीच में जाते हैं, रिश्तेदारों के बीच में जाते हैं, अपने दोस्त यारों के बीच में जाते हैं, लेकिन हम उनके जैसे बात नहीं करते जैसे वे लोग सांसारिक बात करते हैं, हम उनकी तरह बात नहीं करते, परंतु हम आत्मिक बात करते हैं, क्योंकि हम परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलने वाले लोग हैं, क्योंकि हमने आत्मा से जन्म लिया है। तो हम प्रभु यीशु की बात करते हैं, प्रभु यीशु मसीह के स्वभाव की बात करते हैं, प्रभु यीशु मसीह के जीवन की बात करते हैं, तो हमारे द्वारा लोगों में मसीह का सुगंध फैलता है।
और परमेश्वर हमें निरंतर मसीह यीशु के जय के उत्सव में सदा लिए फिरता है कि हम जहाँ भी जाते हैं इस जय के उत्सव को कि यीशु मसीह ने क्रूस पर जय प्राप्त किया है, इस जय के उत्सव को हमारे द्वारा एक सुगंध की तरह महान परमेश्वर हर जगह फैलाता है। क्योंकि हम परमेश्वर के निकट उद्धार पाने वालों और नाश होने वालों दोनों के लिए मसीह की सुगंध है। हम तो परमेश्वर के करीब रहते ही हैं, हम तो महान परमेश्वर के समीप रहते हैं, उसके पास रहते हैं, लेकिन हम उद्धार पाने वालों के लिए सुगंध है और जो यीशु मसीह पर विश्वास नहीं करते, तो जो यीशु मसीह पर विश्वास नहीं करते हम उनके लिए भी सुगंध है, परंतु केवल उनके नाश होने का। जैसा लिखा है, क्योंकि क्रूस की कथा नाश होने वालों के लिए मूर्खता है, परंतु हम उद्धार पाने वालों के लिए परमेश्वर की सामर्थ्य है। क्रूस की कथा पर जो विश्वास करेंगे उनके लिए केवल उद्धार ही उद्धार है, परंतु जो क्रूस की कथा पर विश्वास नहीं करेंगे उनके लिए केवल नाश ही नाश है। तो हम जहाँ भी जाते हैं तो यीशु मसीह के क्रूस का प्रचार करते हैं, यीशु मसीह के जीवन का प्रचार करते हैं। पौलुस कहता है, मैं यीशु मसीह के क्रूस की बातों को छोड़ और किसी बात को न जानूं। हम कहीं भी जाते हैं, चाहे सांसारिक हो, चाहे सामाजिक हो, चाहे कहीं और सोसाइटी में हो, कहीं मीटिंग में हो, तो हमें सांसारिक लोगों की तरह बात नहीं करना है, परंतु हम प्रभु यीशु के लोग हैं तो प्रभु की ही बात करना है। जैसा पौलुस कहता भी है कि क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह को छोड़ मैं किसी और बात को ना जानूं, मैं केवल क्रूस का ही बात करूंगा। तो इस तरह हम जब क्रूस का बात करते हैं तो जितने भी यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं या करेंगे उनके लिए केवल उद्धार ही उद्धार है, और जो यीशु मसीह पर विश्वास नहीं करेंगे उनके लिए केवल मृत्यु ही मृत्यु है। और दोनों के लिए हम सुगंध बन जाते हैं, दोनों के लिए, उद्धार पाने वालों के लिए भी, अर्थात यीशु मसीह पर विश्वास करने वालों के लिए भी, और यीशु मसीह पर विश्वास न करने वालों के लिए भी। कुछ के लिए तो मरने के निमित्त मृत्यु की गंध, जो यीशु मसीह पर विश्वास नहीं करते, हमारी बातों को सुनकर, यीशु मसीह की बातों को सुनकर, तो उनके लिए हम मृत्यु की गंध बन जाते हैं। और कितनों के लिए जीवन के निमित्त जीवन की सुगंध, और जो यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, हमारे प्रचार को सुनकर, हमारे वचनों को सुनकर, यीशु मसीह की बातों को सुनकर, तो उनके जीवन में मसीह का खुशबू फैलता है। भला इन बातों के योग्य कौन है? परमेश्वर का वचन हमसे सवाल करता है, हर एक मनुष्यों से सवाल करता है कि इन बातों के योग्य कौन है।
अब इसका मतलब ये नहीं कि हम प्रभु यीशु मसीह में हैं तो भाई हम तो प्रभु यीशु मसीह के खुशबू बन गए। भाई जब हम लोगों को प्रभु यीशु मसीह के बारे में नहीं बताएंगे, प्रभु यीशु मसीह के बारे में नहीं सुनाएंगे, प्रभु यीशु मसीह की चर्चा नहीं करेंगे, तो हमारे जीवन से प्रभु यीशु मसीह का खुशबू नहीं फैल रहा है, भले ही हम मसीह में क्यों न हैं। परंतु यदि हम यीशु मसीह में हैं और हम सच्चे दिल से, पूरे मन से अपने प्रभु से, अपने यीशु से प्यार करते हैं और लोगों को हम यीशु मसीह के बारे में बताते हैं, जैसा यीशु ने हमें चलना सिखाया है वैसे ही चल के बताते हैं, जैसा यीशु मसीह का स्वभाव था वैसे ही स्वभाव में हम अपने जीवन को बिताते हैं, तो इसका मतलब हमारे द्वारा मसीह यीशु का खुशबू फैल रहा होता है। अन्यथा नहीं तो फिर हम यीशु मसीह में तो ज़रूर हैं और यीशु मसीह के समान यदि हमारा जीवन नहीं है तो एक प्रकार से समझिए कि हमारा जीवन बदबूदार जीवन है, कि मरे हुए के समान जिस प्रकार से संसारिक लोग जीवन बिताते हैं ठीक उसी प्रकार से हमारा भी जीवन है। तो परमेश्वर नहीं चाहता कि हम मरे हुओं के समान जीवन बिताएं, परंतु महान परमेश्वर चाहता है कि हम प्रभु यीशु मसीह के समान जीवन बिताएं, क्योंकि हम परमेश्वर के जीवित प्रजा हैं, उसके जीवित संतान हैं। हम ये भी जानते हैं कि हमारा प्रभु यीशु जीवित है, हमारा परमेश्वर जीवित है, तो फिर हम क्यों मुर्दे के समान जीवन बिताएंगे। तो महान परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को प्रभु यीशु मसीह के नाम में आशीष प्रदान करें। आमीन।